शिक्षक साथियों नमस्कार। एम शिक्षा मित्र पे नया वर्जन आ चुका है। उस नए वर्जन को आप सभी अपडेट कर लें। अपडेट करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल स्क्रीन पे जहाँ पे प्ले स्टोर है आप उसको टच करें। टच करने के बाद आप ऊपर देखेंगे ये तीन लाइन बनी हुई है, इस पे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे लिखा है माई ऐप गेम्स, आप इसको टच करें। इसके बाद यहाँ देखेंगे अपडेट अवेलेबल, यहाँ पे लिखा है अपडेट ऑल। अब इसमें आप देखेंगे कि हमारा एम शिक्षा मित्र कहाँ पे है। यहाँ पे जितने भी है अपडेट ऑल में आप जैसे फेसबुक चलाते हैं, पे phone, Instagram, Gmail, Google, Google four, ये सभी प्रकार के अपडेट्स अपडेट के लिए कहा रहा है। अपडेट करने का मतलब है जब आप अपडेट करते हैं तो हमारे एम शिक्षा मित्र पे नई नई जानकारियाँ अपडेट हो जाती हैं, नई जानकारियों के साथ। तो चलिए हम एम शिक्षा मित्र यहाँ पे इसको हम अपडेट कर देते हैं। अब यहाँ पे अपडेट की प्रोसेस चालू हो गई है। हम देखते हैं यहाँ पे ये अपडेट जो है हो रहा है। तो शिक्षक साथियों, जब मोबाइल ऐप पे इस प्रकार के जो है अपडेट के लिए एम शिक्षा मित्र में या दीक्षा ऐप में समय समय पे अपने मोबाइल को आप अपडेट करते रहें। ये देखिए यहाँ पे जो है एम शिक्षा मित्र अपडेट ऑल का रहा है, लेकिन हमने जो है यहाँ पे एम शिक्षा मित्र को अपडेट किया है और यहाँ पे ओपन करने के लिए कहा रहा है। इसको हम ओपन करते हैं। ये देखिए एम शिक्षा मित्र ऐप का नया वर्जन चौदह दशमलव एक, पिछला अपडेट ग्यारह बारह बीस को हमने किया था। ये नया वर्जन में जो है बहुत अच्छी जो है एम एम शिक्षा मित्र का ये नए लुक के साथ हम देख रहे हैं। तो चलिए इसमें हम देख लेते हैं एम शिक्षा मित्र में क्या क्या आया है। शिक्षण योजना, शिक्षक डायरी, सबसे ऊपर यूनि यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ट्रैकिंग, शिक्षण योजना, शिक्षक डायरी, दीक्षा हमारा घर हमारा विद्यालय। तो इसमें नई चीज़ें हमें क्या मिली है, नई चीज़ों के साथ शिक्षण योजना और शिक्षक डायरी, बाकी सब हमारी पुरानी ही चीज़ें हैं। प्रतिभा पर मानता, प्रकरण मानता है, दक्षता उन्नयन अकादमिक हाजिरी स्टूडेंट। तो हम इसमें देख लेते हैं शिक्षण योजना। अब शिक्षण योजना में हम देख लेते हैं क्या चीज़ें इसमें। अभी शिक्षण योजना में हमें ऐसी कोई चीज़ें नहीं दिख रही है। तो चलिए इसमें हम पुनः वापस आते हैं अपने पीछे की ओर। तो अब ये हम एम शिक्षा मित्र में देख लेते हैं पुनः चौदह दशमलव एक वर्जन दिया हुआ है, इसको हम पुनः जो है ओपन करते हैं। अब यहाँ पे लिखा है यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ट्रैकिंग, शिक्षा योजना, शिक्षक डायरी। इसको हम शिक्षक डायरी को खोलेंगे, लेकिन अभी इसमें कुछ नहीं दिख रहा है शिक्षक साथियों। तो आप अपने मोबाइल ऐप में एम शिक्षा मित्र को अपडेट कर लें। Okay, thank you.